रहा फ्रोज भाई रहा फ्रोज भाई तुम यहां बैठे हो तुम्हें पता मोले में क्या हो गिया क्या हो गया अरे करन भाई ना है उनके पापा कु अटेक आ गिया अमा नहीं यार कल दो मेरे बाद बैठ के गए अच्छे खाट से दे बिल्कुल अरे रात ही तो अटेक आया मामला सीरियस हाँ अस्पताल में पड़े हैं मैं देख नहीं आ रिया था तो मैं तो फ्रोजबाई से बता जूँ भाई तुना सही किया मुझे तो पता भी निधा यार चल भी चल लिए हूं देखने करन भाई कैसे तविए पापा की पापा की तविए बहुत खराब है वह जो आई इसियो में है भाई मिल सकते हैं पापा से डॉक्टर ने मिलने को मना किया है भाई पिक अनमस्कर सब ठीक हो जाएगा अलब अब अब दू अगन्ना पापा जल्दी ठीक हो जाए भाई तेरे प आपर बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, तू फिकर मत कर, अच्छे लोगों के साथ अल्ला है, रे करण भाई फिकर मत करो, हम आपके साथ हैं, जैसे भी हैं, लो करण भाई, जैसे भी बात हो, हमां कॉल कर देना, हम आधी रात तयार हैं, ठीक है, ओ, रे फ्रोज भाई सुनो तो, यह लिफापा का क्या चक्कर है वही, लिफापा क्यों दिया है, लिफापा, असल में इस लिफापे की सबसे ज़्यादा जरूरत यहीं है, लोग शाधी ब्याओं में देते हैं लिफापे, अच्छी बात है, पर साधी ब्याओं का टाइम फिक्स होता है, डेट फिक्स होती वो अपना इंतिजाम कर लेते हैं मेरे भाई बीमारी कभी बता के नहीं आती है इसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता है यह अचानक हमारे उपर आती है तो सबसे ज़्यादा पैसे की जुरूरत यहां पे होती है इसलिए मैंने लिफापा दिया सची कह रहे अए फिरोज भाई मैं भी लिफापा दे कर आता हूं मिरे दोस्तों आप भी कभी किसी को होस्पिटर में देखने पीक ले जाएं तो प्लीज एक लिफापा अपनी हैस्टित के हसाब से लेकर जाएं हो सकता है आपका वो लिफापा किसी की जिंदी Legy बचाने का स कर दो